अगर celebrities की इंग्लिश आपको काफ़ी इम्प्रेस करती है और आप उन्हीं की तरह इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो मैंने बस आप ही के लिए रिकॉर्ड करी है जो इस टाइम स्टैम्प से शुरू होगी। और अगर आप एक मेल हैं तो प्लीज़ वीडियो को स्किप करके वहीं से वीडियो देखना शुरू करें, क्योंकि जो मैसेज मैं अभी शेयर करने वाली हूँ उससे शायद हमारा पर्सनल रिलेशन ख़राब हो सकता है। मैसेज ये है कि हमारे पास ना एक ख़ास कॉलर्स की नंबर बढ़ता जा रहा है टाइम के साथ साथ, और इसमें होता ये है कि एक लेडी बेचारी कॉल करती हैं परेशान होकर, मतलब to be honest you might not even believe that something like this could happen in today's modern age. तो खैर लाइक लेडी कॉल करती हैं और कहती हैं कि भाई मेरा पति मेरे को रोज़ टॉर्चर कर रहा है कि मैं तेरे को डिवोर्स दे दूंगा अगर तेरे को इंग्लिश बोलनी तो आती नहीं है, और तू मेरा पीछा छोड़ अपने घर जा, और तू मेरी बेइज्जती कराती है, तू मेरे सोशल सर्कल में फिट नहीं होती, तू गवार है और पता नहीं क्या क्या, और इवन इन लॉज भी और sister in law का भी स्पेशल नाम लिया जाता है, सॉरी टू से, कि वो भी टॉर्चर करती हैं। अब वैसे तो ये बहुत सीरियस मैटर है, पर इसके सॉल्यूशन के ऊपर बात करते हैं। देखो यार, तुम्हारे पास ना तीन चीज़ें हैं जो तुम कर सकते हो। Number 1, watch that movie Saat Khoon Maaf, get some inspiration. Well, jokes apart, Saat Khoon Maaf movie ना देखकर <laughs> दूसरा ऑप्शन आता है हमारे पास कि बेशरम हो जाओ और चिल करके मस्त जियो, कोई टेंशन नहीं लेने का। और थर्ड ऑप्शन आता है जो मैं दिल से आपको रेकमेंड करूंगी कि क्या कर रहे हो, अपनी वर्थ पहचानो, अपनी सेल्फ वर्थ पहचानो, क्या चला रखा है, कोई भी कुछ भी कह के चला जाएगा और आप सुन लोगे। 2-3 मेथड्स बता रही हूँ, उसके ऊपर काम कर लो। उसके बाद ऐसा करते हैं ना कि लाइक 6 महीने के अंदर ऐसा टारगेट करते हैं कि उनसे बेहतर इंग्लिश बोलकर उनको दिखाएंगे। देखो अगर मैं यहाँ से यहाँ जा सकती हूँ तो आप भी जा सकते हो, मुझे पूरा विश्वास है। मैंने लोगों को ट्रांसफॉर्म करते हुए देखा है अपनी पर्सनैलिटी को। फ़ाइट यहाँ पर ये नहीं है कि किसी को प्रूव करना है, फ़ाइट यहाँ पर है कि आपको अपनी सेल्फ वर्थ क्रिएट करनी है, खुद को बेहतर बनाना है, क्योंकि आप ये डिज़र्व करते हो। तो पहली चीज़ तो ये आ गई कि अपना टाइम वेस्ट करना बंद करो फालतू के अनप्रोडक्टिव कामों में। नोइंगली अननोइंगली जब हम इतने डिप्रेस्ड होते हैं तो हम शॉर्ट वीडियोस देखते रहते हैं, हम व्लॉग्स देखते रहते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है कि शॉर्ट टाइम का एक थोड़ा सा डोपामिन रिलीज़ होता है ना, थोड़ी सी हैप्पीनेस मिल जाती है हमें, तो लगता है कि यार यही ज़िंदगी है। वो अलग ट्रैप है, उस ट्रैप ने तो अलग लोगों की ज़िंदगी बर्बाद कर रखी है। ये सब चीज़ों को रिमूव करके ना कुछ प्रोडक्टिव हैबिट्स बनाने की आदत डालो। पता है एक बड़ी ही सुंदर सी सेइंग है इंग्लिश में, and it goes like you can change your destiny by changing something you do every day. 2 घंटे निकाल लो यार, पढ़ लो, क्योंकि ऐसे क्या <laughs> जीना है, मतलब any Tom Dick Harry will just insult you like this every passing day. This is not done, this is not what you deserve. तो एक हैबिट है, एक आदत है जो आपको बिल्ड करनी है, और वो है खुद को खुद पढ़ाने की आदत, the art of self learning. किसी पर डिपेंडेंट नहीं रहना कि पति पैसे नहीं दे रहा है इसलिए मैं इंग्लिश भी नहीं सीख पा रही हूँ और टॉर्चर अलग कर रहा है, या रिसोर्सेज नहीं हैं। सब कुछ आप खुद सीख सकते हो, ऐसी कोई चीज़ ही नहीं है जो आप खुद से नहीं सीख सकते। ट्रस्ट मी, किसी ना किसी ने सबसे पहले सीखी होगी, फिर ही वो सिखाने लगा ना सबको। और यूट्यूब है ना।
तो सबसे पहले एक आदत बनाओ कि यार मैं खुद को खुद एजुकेट करूँगी। हो सकता है आपको मेरी वीडियो से समझ ना आता हो, दुनिया भर के क्रिएटर्स पढ़े हुए हैं, जिससे समझ आता है यार उससे पढ़ो, पर पढ़ना शुरू करो। 2023 में हालात बुरे हैं, पर 2025 में पता नहीं यार आप क्या उखाड़ रहे होगे, आप कर रहे होगे, पर डेली रूटीन की जो हैबिट्स हैं ना उनको बस थोड़ा सा चेंज कर दो। आज समय बुरा है, कल अच्छा भी होगा, और उसके लिए हमें आज काम करना पड़ेगा। और देखो धीरे धीरे जब आप पढ़ाई शुरू करोगे ना, 1-2 घंटे रोज़ पढ़ोगे खुद से, थोड़ा बोरिंग लगेगा, पर उसके बाद वो शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस नहीं मिलेगी उससे, उसके बाद तो वो लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस होगी। रील्स देख के ना आपको बस जिस टाइम देख रहे हो तो तब मज़ा आ रहा होता है, पर अगर आप अपने self improvement, you start that journey of self improvement, then you feel happy for a very very long time because you are changing the way you are, you feel proud of yourself. तो जाओ और एक नोटबुक खरीद के लाओ, 10 रुपये की, 50 रुपये की, जितना आपका बजट अलाउ करे, और उसके ऊपर लिख दो PhD in communicative English. PhD करनी है मुझे कम्युनिकेटिव इंग्लिश में, #सेल्फ लर्निंग, खुद से सीख कर। और इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टेक्निक सिखाना चाहूँगी कि आप जो भी English में कंटेंट कंज्यूम करोगे उससे आप अपनी सेल्फ लर्निंग को इनेबल कर पाओगे, खुद से अपने नोट्स बनाकर खुद से खुद को इम्प्रूव कर पाओगे। तो खैर, मेरा नाम है विद्युषी, वीडियो आपको प्रेजेंट करी है Ocean English Academy ने। और आज की वीडियो में मैंने क्या किया है स्पेशल, मैंने Koffee with Karan का एक पूरा एपिसोड देखा। जो भी sentences मेरे को थोड़े ट्रिकी लगे कि यार ये शायद समझ नहीं आएंगे मेरे व्यूअर्स को, मैंने उन sentences की क्लिप रिकॉर्ड कर ली है और उनको मैं डिकोड करके एक्सप्लेन करूँगी। पर आप ये मत सोचना कि मैं एज अ ट्रेनर पढ़ा रही हूँ, आप समझो कि आपको ऐसे इस वीडियो को देखना पड़ेगा कि यार अगर मैं खुद से ऐसी किसी इंग्लिश कंटेंट को कंज्यूम कर रहा हूँ और ऐसे कोई sentences आते हैं तो मेरी क्या अप्रोच होनी चाहिए अपनी नोट्स मेकिंग की, ताकि आप खुद से खुद को ट्रेन करो और you could fight for your own rights, you will not have to be humiliated just because of this nonsense reason. भाषा इतनी बड़ी बन गई, कुछ भी चल रहा है यार। चलिए, मोटिवेशन बहुत हुआ, अब क्लास स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पर ये पहली वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि आपका पहला स्टेप होना चाहिए कि आप लैंग्वेज के फाउंडेशन को बहुत स्ट्रॉन्ग करें, आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, tenses, conditional, passive voice, prepositions, linking words, ये बेसिक सी चीज़ें को आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि सेंटेंस कंस्ट्रक्ट कैसे होता है, क्योंकि अगर लैंग्वेज का नींव मजबूत होगा तो उसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग बनेगी। और मेरे को ये वाले एक्सक्यूज़ेस बिल्कुल भी नहीं चाहिए कि अरे ग्रामर सीख के किसको इंग्लिश बोलनी आती है। आपको आएगी, आप फुटप्रिंट्स को फॉलो तो करें, 15-20 दिन या एक महीने की बात है, पहले ग्रामर सीखें और फिर इस लेवल पर आएँ जहाँ पर आप phrasal verbs, idiomatic English expressions और कुछ ट्रिकी English sentences सीखेंगे जो आपके इमोशंस को आपको एक्सप्रेस करने में लिबर्टी देंगे, फ्रीडम देंगे कि आप बहुत कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स आइडिया को भी बहुत ईजीली इंग्लिश में कम्युनिकेट कर पाएंगे। तो शुरू करते हैं पहले सेंटेंस से।
तो पहला सेंटेंस लिखा हुआ है, I was supposed to meet him before her arrival. मैं 30 सेकेंड्स की पहले क्लिप प्ले कर देती हूँ ताकि आपको sentences का सिलेक्शन समझ आ जाए, फिर मैं आपको फटाफट से एक्सप्लेन करने लगूंगी।
Supposed to meet him before her arrival. So I was sitting on the table.
Yeah. You go, girl. She
It was in the air, like this love that was happening was Yeah.
It was in the air. It kind of came through stunning.
Yeah.
चलो पहले इतने English expressions का मीनिंग समझते हैं।
Supposed to meet him before
देखो पहला सेंटेंस है I was supposed to meet him before her arrival. यहाँ पर ग्रामर का ही पहला पैटर्न आ गया कि मुझे उससे मिलना था। सपोज टू मतलब कोई काम होना था, और अगर वॉज की जगह is M R लगा देंगे तो हम कहेंगे कि ये काम होना है, क्योंकि रणबीर को पास्ट में मिलना था, इसीलिए I was supposed to meet him before she comes. एक ट्रिक जो आपको देखनी है कि जब आप इंग्लिश कंटेंट कंज्यूम करें तो सबटाइटल की तरफ देखे बिना देखें कि यार आप इस सेंटेंस को अपनी प्रेजेंट नॉलेज में कैसे ट्रांसलेट करते। अगर आपका सेंटेंस बेसिक है उसको ड्रॉप करो और एडवांस सेंटेंस को पिक करो। यहाँ पर बिफोर she comes ना लगाकर लगाया है बिफोर हर अराइवल, उसके आने से पहले। I was supposed to meet him before her arrival. अगर सपोज टू आप पहली बार पढ़ रहे हैं या कोई स्ट्रक्चर आपको सेंटेंस में पहली बार देखने के लिए मिला है, उसको अपनी PhD वाली जो नोटबुक आप बना रहे हैं उसी ग्रामर पैटर्न से कम से कम 5-6 sentences और बनाएं। खुद से नहीं बन रहे हैं तो इंटरनेट की हेल्प लें कि suppose to in a sentence ये करके लिखेंगे तो आपको बहुत सारे एग्जाम्पल sentences मिल जाएंगे। अब इस सेंटेंस को एक बार साथ में बोलते हैं, I was supposed to meet him before her arrival. बोलने के तरीके पर आप ध्यान खास ध्यान दें। So I was supposed to meet him before her arrival. अब एक सेंटेंस आपके लिए जो आपको ट्रांसलेट करना है कि ये काम मुझे अपने बॉस के आने से पहले पूरा करना था। था है इसीलिए वॉज है, करना है अगर आप लिखना चाहेंगे तो यहाँ पर I am supposed to आ जाएगा, ed मत मिस कीजिएगा। यहाँ पर मैंने अराइवल वर्ड को पिक करके यहाँ पर देखा कि यार और किस कॉन्टेक्स्ट में ये एक्सप्रेशन यूज़ हो सकता है, और वो है अराइवल टाइम, कि आने का समय क्या होगा। Please confirm your arrival time, अपना अराइवल टाइम कंफर्म कर दो। एक और छोटी सी ट्रिक, अगर पूरा इंग्लिश का सेंटेंस बोलने में आपको प्रॉब्लम आती है तो अपने हिंदी के sentences में बीच बीच में कहीं इंग्लिश के वर्ड्स या छोटे छोटे sentences को ऐड करना शुरू करें। तो यहाँ पर है please confirm your arrival time so we can arrange transportation accordingly. आप इसको एक बार खुद से बोलने की प्रैक्टिस करें मेरे साथ। Please confirm your arrival time so we can arrange transportation accordingly. सिर्फ एक सेंटेंस था, दो चीज़ें सीख ली, सपोज टू का यूज़ और अराइवल वर्ड को कैसे एक्टिवली कॉन्वर्जेशनल इंग्लिश में यूज़ करना है वो। Second,
her arrival. So I was sitting On the table.
भाई ने बोला I was sitting on the table. On का मतलब होता है किसी सरफेस के ऊपर। I was sitting on the table. अब यहाँ से आपको ये सीखना है कि यार इतने हाई लेवल पर जाने के बाद भी अगर एक बंदा गलत ग्रामर को यूज़ करके इंग्लिश बोल सकता है तो आप क्यों इतना ज़्यादा ओवर थिंक करने लगते हो कि मैंने कुछ गलत तो नहीं बोल दिया। और एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम, जब हम इंग्लिश बोल रहे होते हैं ना तो हम आगे का नहीं सोचते, हम पीछे का कंटेम्पलेट करने लगते हैं कि यार मैंने कुछ गलत तो नहीं बोला, ओवर थिंकिंग करने लगते हैं। जो सेंटेंस बोला उसमें मैंने कुछ गलत तो नहीं बोल दिया, अरे यार जो बोल दिया उसको बोल दिया, आगे वाले सेंटेंस के ऊपर फोकस करो। भाई के चेहरे पे कोई शिकन नहीं है, भाई ने गलत भी बोला वो चिल करके बोल रहा है, यही आपको करना है। I was sitting at क्यों आएगा? क्योंकि देखो आप टेबल के ऊपर नहीं बैठे हो, आप लोकेशन बता रहे हो, टेबल यहाँ रखा है, आपकी चेयर यहाँ रखी है, आप चेयर पर बैठे हो, तो I was sitting at the table, क्योंकि स्पेसिफिक लोकेशन की बात है। पर ग्रामर सीखनी ज़रूर है, पर जब बोलनी है तो जो मन में आ रहा है उसको कॉन्फिडेंस के साथ बोल दो। इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे बंदा गलती कर रहा है तो आप तो गलती करोगे ही करोगे।
You go,
You go girl, you go girl, वैसे तो इसका हिंदी मीनिंग है कि तुम जाओ गर्ल, पर इसका एग्जैक्ट ये एक इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है जिसको आप यूज़ करते हैं किसी को एनकरेज करने के लिए, बूस्ट करने के लिए, चीयर अप करने के लिए। You go girl. जैसे अगर आपने कोई बिजनेस शुरू किया तो मैं कहूँगी wow, starting your own business, that too at such a tender age, that too at an age of 25, 26, 30 is a big achievement. You go girl. So congratulations ना लिखकर आप लिख सकते हो you go girl. Okay.
girl. She
It was in the air,
It was in the air. अगर कोई चीज़ हवा में है मतलब वो हर कोई बंदा महसूस कर सकता है, जैसे खुशबू होती है, फ्रेगनेंस होती है। So the love was in the air, the tension was in the air, I could sense it, I could feel it. इसी के जैसा एक और एक्सप्रेशन है, the plan is up in the air, मतलब जो प्लान है वो अभी भी हवा में है, उसका कुछ मतलब अभी पक्का नहीं पता कि वो प्लान के ऊपर काम करेंगे या नहीं करेंगे। So the plan is still up in the air, एक अलग एक्सप्रेशन है। ये मैं कैसे सीखती हूँ, जब मैं किसी एक्सप्रेशन को सर्च करती हूँ तो उससे रिलेटेड जो दूसरे एक्सप्रेशन आते हैं उसके भी नोट्स बना बना कर लिखती रहती हूँ। इससे क्या होता है, एक्टिव मेमोरी में मेरी ये एक्सप्रेशन सब सेव होने लगते हैं और जब मैं इंग्लिश में बात कर रही होती हूँ तो ये सारी चीज़ें यूज़फुल होती हैं। So it was in the air. अब सेकंड सेंटेंस,
like this love that was happening
ये जो प्यार हो रहा था, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस यूज़ करके ये सेंटेंस बनाया है, पर ये एक स्टैंडर्ड इंग्लिश का सेंटेंस नहीं है, पर चल रहा है, काम चल रहा है, काम चलाओ बोलनी शुरू करो। celebrities जैसी इंग्लिश कुछ नहीं होती है, यही होती है। एट की जगह ऑन बोल रहे हैं कि मैं टेबल के ऊपर बैठा हुआ था। तो like that love which was happening, the love that was happening, जो हो रहा था, ऐसे कौन बोलता है यार, पर चलो बोल दिया।
was, yeah.
It was in the air. It kind of came Through
It was in the air. It kind of came through stunningly. Context में क्या बात थी वो मुझे भी याद नहीं है, क्योंकि मैं इंग्लिश एपिसोड सिर्फ इंग्लिश sentences के लिए देखती हूँ, ना कि समझने के लिए कि एक्टर एक्ट्रेसेस की लाइफ में क्या चल रहा है। और यही आपका टारगेट होना चाहिए। मेरे को ये सेंटेंस थोड़ा ट्रिकी लगा, I think it kind of came through stunningly. तो कम थ्रू एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है या तो आगे आना या फिर कामयाब होना, बहुत सक्सेसफुली किसी चीज़ को करना। और अगर सही इमोशनल एलिमेंट टच किया जाए तो मैं कहूँगी कि ये चीज़ ना बड़ी बढ़िया निकल कर आई, ये चीज़ बहुत बढ़िया होकर आई या निकल कर आई, जैसे हमने प्लान किया था बहुत बढ़िया हुई ये चीज़। उसके लिए come through phrasal verb use होगी। तो अब यहाँ पे देखो example sentence, I had my doubts about him passing the exam, but he came through with flying colors. यहाँ पर ये लोग मूवी की बात कर रहे थे या शायद रिलेशनशिप की बात कर रहे थे कि वो मूवी बहुत बढ़िया बनकर आई। सो it came through, कैसी एडवर्ब लगा दी, स्टनिंगली, बहुत ही बढ़िया तरीके से, it came through stunningly. इसका सेकंड जो मीनिंग है इस फ्रेजल वर्ब का वो इस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ नहीं हुआ, पर क्योंकि मेरे को तो लैंग्वेज सीखनी है तो मैंने दूसरे मीनिंग को भी लिख लिया कि आगे आना। She always comes through for her friends when they need help. वो हमेशा आगे आती है अपने दोस्तों के लिए जब उनको उनकी ज़रूरत पड़ती है। She always comes through for her friends when they need help. अब देखिए, अगर इंग्लिश का ये मतलब नहीं है कि आप बहुत ही advanced English बोलो, पहला टारगेट होना चाहिए कि काम चलाओ अपने एक्सप्रेशंस को, आप कम्युनिकेट कर पाओ। तो इसके लिए मेरे पास एक और सेंटेंस है that she always stands by her friends. Stands by मतलब खड़े रहना, she has always been a strength of pillar for her friends, कि वो हमेशा एक मजबूत पिलर की तरह रही है अपने दोस्तों के लिए। अगर मेरे पास इस इमोशन को कन्वे करने के लिए ऑलरेडी कुछ प्री कंसीव्ड नॉलेज है तो I will rather rely on that instead of just installing new information to my brain. आपको अपने दिमाग को टॉर्चर नहीं करना है बहुत सारी चीज़ें सीख कर। जिस इमोशन को नहीं कहना आता इंग्लिश में सिर्फ उसी के नोट्स बनाने हैं। Okay,
stunning.
Has come through the window.
Oh God.
We are oblivious to a brick coming. I mean, now in retrospect, perhaps they could have said, maybe you should consider touching base with her parents before you do this, which I should have done.
Yes. Might have been. Might have been the right thing to do.
Yeah.
Yes.
तो यहाँ पर रणबीर कह रहे हैं कि a brick has come through the window, इसका मतलब है कि एक ईंट आई खिड़की में से। अब से की इंग्लिश तो हमने फ्रॉम पढ़ी है, जैसे I am from Saharanpur, पर देखिए आपको यहाँ पर वर्ड की हिंदी वर्ड के साथ एक्सप्लेनेशन नहीं सीखनी है, आपको देखना है कि उस भाव में फ्रॉम का मतलब क्या है। यहाँ पर फ्रॉम किसी जगह से नहीं है कि किसी जगह से आई है, बल्कि लोकेशन बताई है कि खिड़की में से आई है। और जब थ्री डायमेंशनल एरिया में से कोई चीज़ ऐसे पास होती है तो थ्रू प्रीपोजिशन यूज़ होती है। So a brick has come through the window, एक ईंट आई खिड़की में से। और उसके बाद उन्होंने कहा
We are oblivious to a brick.
We are oblivious to a brick coming in. और हमें oblivious word का मतलब है अनजान रहना, बेखबर रहना, मतलब पता ही नहीं लगा कि यार ईंट आई है एक। We are so oblivious to the brick coming in, कि एक ईंट अंदर आ रही है, इन प्रपोजिशन अंदर आने के लिए यूज हुई है। So we are oblivious to a brick coming in. Oblivious से ही मैंने एक और सेंटेंस बनाया, she was so lost in her thoughts, वो अपने ख्यालों में बहुत ज़्यादा खोई हुई थी, that she was oblivious to the passing time, कि उसको समय का पता ही नहीं चला। अब देखिए, जब मीनिंग समझ लेना एक कॉन्टेक्स्ट में एक अलग चीज़ है। मेरे को मीनिंग समझ आ गया गूगल पर देखकर, मैंने कहा ठीक है ऑब्लिवियस वर्ड का मतलब अनजान, पता नहीं चला। पर अगर मेरे को इसे अपनी एक्टिव मेमोरी में ऐड करना है, अपनी vocabulary का पार्ट बनाना है, तो मेरे को इस वर्ड से 1, 2, 3, 4 sentences और लिखने पड़ेंगे ताकि ये वर्ड आपसे परिचित हो जाए, आप इस वर्ड को रिकग्नाइज करने लगें, भूलें ना, और sentences ऐसे बनाएं जिनसे आप रिलेट कर पाएँ। तो एक सेंटेंस जो मैं चाहती हूँ कि आप ट्रांसलेट करें कि मैं पढ़ाई में इतना बिजी थी कि मुझे पता ही नहीं चला कब गेस्ट आए, मुझे पता ही नहीं चला कब गेस्ट आए क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत बिजी थी। I was so lost in my studies, I was completely engrossed. किसी चीज़ में डूबे होने को आप एनग्रॉस्ड कहते हैं। I was so engrossed in studies that I was oblivious about the guests coming in. आपके लिए दूसरा सेंटेंस, मैं वो वीडियो गेम में इतना बिजी था कि उसे पता ही नहीं चला कि मैं वहाँ हूँ। कोशिश करें, देखो यहाँ पे ना डॉट्स कनेक्ट करनी है, पहले तो बहुत सारी डॉट्स क्रिएट करनी है, एक सेंटेंस से दूसरा सेंटेंस बनाओ, एक सेंटेंस से फिर दूसरा सेंटेंस बनाओ, और फिर वो डॉट्स एक टाइम पर आकर खुद सारी कनेक्ट होने लगेंगी और आप बहुत ही ब्यूटीफुली अपने आप को इंग्लिश में एक्सप्रेस करना सीख जाएंगे।
I mean, now in retrospect, perhaps
Now in retrospect, in retrospect एक बहुत ही ब्यूटीफुल एक्सप्रेशन है जिसका मतलब होता है कि अब जब मैं प्रेजेंट टाइम में पास्ट टाइम के बारे में सोच रहा होता हूँ, कैसे? क्लैरिटी के साथ। क्योंकि जब हम किसी सिचुएशन में होते हैं तो हमें पता नहीं चलता क्या चल रहा होता है, पर जब वो सिचुएशन बीत जाती है तो हम रेट्रोस्पेक्ट करते हैं, बड़ी क्लैरिटी के साथ सोचते हैं कि यार हुआ क्या था। तो रणबीर कह रहे हैं कि in retrospect I feel that perhaps they could have said, कि वो कुछ और कह सकते थे। ग्रामर पढ़ने से इंग्लिश नहीं आती यार, could have said modal verb का पास्ट में यूज ही तो है। किसी मॉडल वर्ब को अगर आपको पास्ट टाइम में लेकर जाना है तो आप उसके साथ हैव लगाते हो और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देते हो। तो they could have said, वो कह सकते थे। Second sentence, maybe you should consider, कि तुम्हें कंसिडर करना चाहिए।
maybe you should consider touching base with her parents before.
Touching base with her parents. अब मेरे को टच बेस वर्ड पसंद आ गया, मैंने उसको अपनी नोटबुक में लिख लिया और खुद को सेल्फ एजुकेट करा कि इस वर्ड का मीनिंग क्या है। टच बेस का मीनिंग होता है किसी से कांटेक्ट बनाना, किसी से संपर्क करना।
तो गेटिंग इन कॉन्टैक्ट और making a connection with someone. So I wanted to touch base with you about the upcoming presentation and go over the key points. Touch base word मैंने सीखा करण विद कॉफ़ी वाले एपिसोड में और इसको यूज़ करा अपनी बिजनेस इंग्लिश में अपने सबॉर्डिनेट को कोई टास्क असाइन करते टाइम कि I wanted to touch base with you, मैं आपसे मिलना चाहती थी, मैं आपसे बातचीत करना चाहती थी अबाउट the upcoming presentation, जो आने वाली प्रेजेंटेशन है उसके लिए, and go over the key points. Go over मतलब किसी चीज़ को ऐसे उसके ऊपर ऐसे जाना, उसको पढ़ लेना, देख लेना, ध्यान कर लेना। सो एक बार सेंटेंस साथ में रीड करने की कोशिश करते हैं। I wanted to touch base with you about the upcoming presentation and go over the key points. अब एक सेंटेंस देखिए, अगर इंग्लिश में सेंटेंस बनाना मुश्किल हो रहा है तो कम से कम टच बेस वर्ड को हिंदी के साथ ब्लेंड करके यूज़ करना शुरू करें। जैसे आपको I think उसके पेरेंट्स से टच बेस करना चाहिए इम्पॉर्टेंट बात करने से पहले, या देखो क्लाइंट से टच बेस करना तो ज़रूरी होता है अगर आपको सेल्स करनी है, अगर आप फॉलो अप कॉल्स नहीं करोगे तो सेल्स नहीं होगी, तो टच बेस करना इंपॉर्टेंट है। अब आप एक सेंटेंस बनाएं कि मैं बस आपको कॉल कर रहा था टच बेस करने के लिए कि आपका क्या प्लान है आगे के लिए, मैं आपको कॉल कर रहा था बस टच बेस करने के लिए, I was just calling you to touch base to know कि आपका आगे का क्या प्लान है। एक सेंटेंस आपने जो नेट से सीखा है उसी के जैसा एक सेंटेंस और आपको खुद से बनाना है।
You do this, which I should have done.
Might have been. Might have been the right thing.
Which I should have done, मतलब मुझे ऐसा करना चाहिए था। मॉडल वर्ब को पास्ट टाइम में ले गए, चाहिए था मतलब should have और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दो, डू की थर्ड फॉर्म होती है do, did, done, तो which I should have done. अब आप ट्रांसलेट करें, आपको मुझे पहले कॉल करना चाहिए था, आप ट्रांसलेट कर सकते हैं, I am sure.
Done.
Might have been the right thing.
Yeah.
Yeah.
Might have been the right thing to do. जब आप हम्बली अपनी ओपिनियन को प्रेजेंट करना चाहते हैं बिना डोमिनेट करे कि यार तुम भी कुछ गलत नहीं कर रहे हो, पर हाँ ये चीज़ सही रहती करना, कम पॉसिबिलिटी के लिए माइट यूज़ होता है, पर यहाँ पर हम्बल तरीके से अपनी ओपिनियन को प्रेजेंट करने के लिए यूज़ हुआ है कि या that might have been the right thing to do. That might have been, been क्यों आया है? देखो वो सही चीज़ होती हो कि इंग्लिश बी, बी की थर्ड फॉर्म बीन, इसीलिए that might have been the right thing to do. अब जब आप ग्रामर को इतनी गहराई से पढ़ने लगते हो ना तो आपको इन वर्ड से डर नहीं लगता, आप इनके साथ प्ले करना सीख जाते हैं।
I'm wondering what's coming up.
You know, I'm
I am wondering what is coming, मैं सोच रहा हूँ कि पता नहीं अब आगे तुम ऐसा क्या बताने वाले हो, क्योंकि ये थोड़ा सरप्राइज हैं करण। I am wondering मतलब आप उम्मीद कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि पता नहीं क्या।
आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हो अपने बॉस से छुट्टी लेने के लिए कि सर मैं सोच रहा था कि एक दिन की छुट्टी ले लूँ, sir I am wondering if I could take a day off. जब आप कुछ ऐसा बताना चाहते हो जिसमें एनजाइटी आ जाती है ना, सर I am wondering, मैं सोच रहा था। अब आप ट्रांसलेट करें, मैं सोच रहा था कि क्या तुम अपनी कार मुझे एक दिन के लिए उधार में दे सकते हो। I was wondering if I could borrow your car for a day. एक और सेंटेंस आपके लिए, मैं सोच रहा था कि क्या मैं आपके घर में एक दिन रुक सकता हूँ क्योंकि मेरे को कोई भी और एकोमोडेशन नहीं मिल रहा है। ट्रांसलेट करें, I am trying to charm them also. मैं सबको चार्म करने की, मतलब सबको प्लीज़ करने की कोशिश भी कर रहा था, मनाने की भी कोशिश कर रहा था कि मैं एक राइट फिट हूँ दीपिका के लिए। So I am trying to charm them also.
Trying to charm them now also.
Would be easier to break the news,
Yeah, it was a
It would be easier to, अच्छा आप पहले sentences सुन लीजिए फिर मैं एक्सप्लेन करूँगी।
which again was the worst thing to do.
really bad and dumb move.
Okay, out of nowhere expressions, बोलने का Attitude,
Out of nowhere. Out of absolutely nowhere. She's like, <laughs> and he proposed marriage to me and I said yes.
Facial expressions देखना।
I was like,
So here
I didn't know.
now you tell me what sort of English is this. You can clearly see that Ranveer has run out of words to express the right emotion. उनके पास सही शब्द नहीं है तो वो ऐसे ऊटपटांग facial expressions बनाकर मेकअप कर रहे हैं कि words नहीं आ रहे, पर emotions को समझ जाओ। इंग्लिश बोलते टाइम भी आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सही वर्ड की कीमत इतनी ज़्यादा नहीं है, सही इमोशन को एक्सप्रेस करना ज़रूरी है। इसलिए अपने टोन, अपने फेशियल एक्सप्रेशंस को मैच करो अगर वर्ड्स में कहीं पर फीके पड़ रहे हो तो। खैर, इस सिचुएशन के लिए सही एक्सप्रेशन होना चाहिए था, my heart came into my mouth. मेरा जो दिल है वो मेरे मुंह में आ गया, क्योंकि वो बड़ी शॉकिंग सी, मतलब he was not prepared for that moment, so his heart came into his mouth. अब पुराने sentences को एक बार समझते हैं।
The
It would be easier to break the news. अगर आप कोई सरप्राइजिंग बात बताने वाले हैं तो आप न्यूज़ ब्रेक करने वाले हैं। तो दीपिका कह रही हैं कि न्यूज़ ब्रेक करना, ऐसे सरप्राइजिंग बात को बता देना ईजी होता। It would be easier to break the news,
News, which again
really bad and dumb.
which against the worst thing to do, जो कि अपने आप में एक बहुत ही बुरी चीज़ थी करने के लिए, which was the worst thing to do. अब आप बताएं कि उसके पास पैसे नहीं थे पर चोरी करना बहुत ही बुरी चीज़ थी। मैं मानता हूँ कि उसके पास पैसे नहीं थे, I understand that he did not have money, but stealing money is the worst thing to do. पर चुराना तो बहुत ही बुरी चीज़ थी। अब आप ट्रांसलेट करने की कोशिश करें कि ऑफिस से छुट्टी लेना बॉस को बिना बताए is a worst thing to do. आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। You should not have done it. Dots connect होने लगी।
The worst thing to do.
Out of nowhere.
पता नहीं कहाँ से। फिर इन्होंने सेकंड सेंटेंस में कहा out of absolutely nowhere. Absolutely यहाँ पे इंटेंसिफायर का काम कर रहा है, जो कह रहा है कि पता नहीं यार कहाँ से, out of absolutely nowhere. You see this, he is enjoying each and every word he is uttering, every word he is speaking, he is enjoying each and every word, and he is trying to connect with the audience by carrying the right emotion that comes with that word. जब आप English बोलते हैं तो आप जिस तरह का word बोल रहे हैं उस तरह के emotions को अपने facial expressions को, अपने hand gestures को copy करने दें। तो एक बार साथ में बोल के देखते हैं। Out of absolutely nowhere, out of nowhere, out of absolutely nowhere, absolutely, absolutely nowhere. Word को खींच दिया क्योंकि यहाँ पे इस वर्ड को थोड़ा इम्पोर्टेंट दिखाना है, तो थोड़ा elongate करके उस वर्ड को प्रोनाउंस किया है।
Out of absolutely nowhere. She's like, <laughs> and he proposed marriage to me and I said yes.
Proposed marriage to me
I was like,
and my heart came into my mouth.
I didn't know in that moment.
I did not know in that moment.
It's like, you know that sink, you know when the blood
अब देखो इन्होंने बोला in that sink, फिर इनको इस सेंटेंस के आगे क्या बोलना है वो समझ नहीं आया, तो ये उस सेंटेंस को भूल गए। इन्होंने क्रिब नहीं किया, ये चिड़े नहीं हमारी तरह कि मेरे को इंग्लिश नहीं आती, मैं पूरा सेंटेंस नहीं बोल पाया। इन्होंने उस सेंटेंस को वहाँ पे स्किप किया और रीफ्रेज करा इस इमोशन को दूसरे सेंटेंस की हेल्प से, जिन्होंने कहा कि you know when the blood rushes from the top of your head to down to straight down, something like that. अब देखो ये भी एक स्टैंडर्ड इंग्लिश का एक्सप्रेशन नहीं है। You know the moment when the blood is rushing straight from your head to the bottom, इन्होंने कुछ ऐसा ही बोला था। अब ये भी कोई स्टैंडर्ड इंग्लिश नहीं है, ब्लड तो रश कर ही रहा है ना यार, ये इसमें इस मोमेंट की क्या बात है। इनके पास राइट एक्सप्रेशंस नहीं थे तो इनको जो समझ आया इन्होंने वो बोल दिया। और जब आप इस क्लिप, इस पूरे एपिसोड को ऐसे व्यूअर की तरह देखोगे तो आप रियलाइज़ भी नहीं करोगे ये छोटे छोटे फ्लॉज को। यही आपको रियलाइज़ करना है कि जब आप इंग्लिश बोलें छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर खुद को जज ना करें, just enjoy what you speak.
rushes from the top of your head down like a roller coaster.
From the top of your head straight, straight भी नहीं बोला, straight down,
It's like, what the hell?
straight down. जो सबटाइटल्स ऐड कर रहा होगा बंदा उसने लिख दिया कि यार थोड़ा तो नेचुरल लगे। उसके बाद जब आपके पास इंग्लिश के लिए राइट एक्सप्रेशंस नहीं होते या दो सेंटेंस को कनेक्ट करना नहीं समझ आता, तो वहाँ पे रोल प्ले करते हैं ये फिलर्स। ये फिलर्स क्या काम करते हैं कि आपने एक सेंटेंस को आधा छोड़ दिया and it's like you know kind of, in fillers को यूज़ करके अपना दूसरा सेंटेंस फ्रेम किया जिसमें कहा इन्होंने and it's like roller coaster, roller coaster what. उसके बाद उस सेंटेंस को भी छोड़ दिया, it's like what the hell, easy sentence है, तो ये बोल के अपनी पूरी बात को कंप्लीट कर दिया। एक बार इसको रिकैप करके देखते हैं।
The blood rushes from the top of your head down like a Roller coaster. It's like, what the hell? And Ujjwala's face
Natural लग रहा है। And Ujjwala's face has just gone cold, मतलब उजला का जो चेहरा है वो ठंडा पड़ गया है क्योंकि उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा कुछ होगा और उनको वो पसंद भी नहीं आ रहा है जो हो रहा है। तो हर फेस हैज़ टर्न्ड और गॉन कोल्ड। यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस क्यों यूज़ हुआ है, हैज़ क्यों आया है? क्योंकि रणबीर इस पूरे इंसिडेंस को हमें पास्ट के टाइम जोन में ले जाकर एक्सप्लेन कर रहे हैं कि उजला का फेस ऐसे एकदम ठंडा पड़ गया है और फिर ये हो रहा है और फिर ये हो रहा है और ये हो चुका है। तो इसीलिए आप यहाँ पे कंफ्यूज ना हो, ये उस इंसिडेंस को पास्ट जोन में जाकर एक्सप्लेन कर रहे हैं, इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ हुआ है।
cold. But I can sense the undercurrents.
Okay, I can sense the undercurrents. Okay, I would like you to listen to a couple of more sentences and then I'll explain the meaning.
And I've got put my ear to the door.
It's easy for you to, I think, walk into somebody's life and kind of sweep them off emotionally. It culminated into the...
Okay, I can sense the undercurrents मतलब कि आपको पता है कि आपने कुछ ऐसा कर दिया है जिसके रिपरकशंस, जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, परिणाम हैं, वो दिखने लग गए हैं आपको कि ये आपकी हरकत की वजह से हो रहा है जो हो रहा है, पर वो ऑब्वियस नहीं है, उसको क्लियर नहीं किया गया, हिडन इमोशन है। एग्जाम्पल से समझते हैं, आपने अपने कोवर्कर से अपने बॉस की बुराई कर दी कि यार बड़ा खड़ूस बॉस है। कोवर्कर ने जाके बॉस को बता दिया सर वो आपको खड़ूस कहता है। अब बॉस आपसे खुंदक निकाल रहा है, पर बॉस आपको डायरेक्टली नहीं कह सकता कि यार तूने मेरे को खड़ूस बोला है इसीलिए मैं तेरे को ये हार्ड टाइम दे रहा हूँ। ये अंडर करंट्स हैं जो आप सेंस कर पा रहे हो कि अच्छा इस वजह से सर मेरे से इतना अजीब बिहेव कर रहे हैं। तो रणबीर ने कहा कि मैं अंडर करंट्स को सेंस कर पा रहा था कि मैंने, इन्होंने बता तो दिया कि मैंने इनको शादी के लिए प्रपोज किया है, पर लोगों के मुंह बन गए। वो डायरेक्टली नहीं बोल, वो डायरेक्टली अपोज नहीं कर सकते इस शादी को, but he can sense the undercurrents.
And I've got put my ear to the door.
I put my ear to the door. Formal English में कैसे कहोगे अगर ये एक्सप्रेशन नहीं पता होगा? I placed my ear against the wall to listen to the conversation behind the door. कितना लंबा सेंटेंस है, इसको कैजुअल इंग्लिश में आप सिंपली कह सकते हो I put my ear to the door. मैंने अपना कान डोर के ऊपर ऐसे लगाया, I put my ear to the door. सारे ही बहुत ईजी वर्ड्स हैं, कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है जो आप नहीं यूज़ कर सकते। Okay and then
It's easy for you to, I think, walk into somebody's life and kind of sweep them off emotionally.
okay, तो यहाँ पर करण ने कहा रणबीर को कि I think it is easy for you to walk into somebody's life and sweep them off emotionally. अगर किसी को आप स्वीप ऑफ करते हो इमोशनली तो इसका मतलब आप उन्हें बहुत ज़्यादा इम्प्रेस कर दे रहे हो, वो लोग आपसे बहुत रिलेट कर पा रहे हैं और आपको पसंद करने लगे हैं। तो करण का मानना है कि Ranbir can sweep anybody off emotionally, वो किसी को भी इमोशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा इम्प्रेस कर सकते हैं। इसका एक सैम्पल सेंटेंस देखते हैं। Her performance was so mesmerizing that it swept the audience off their feet. एक मेंटल नोट क्रिएट करते हैं, sweep somebody off their feet मतलब आप उनको इतना ज़्यादा इंप्रेस कर दे रहे हैं कि वो अपनी जगह छोड़कर खड़े हो गए आपकी रिस्पेक्ट में।
तो आप इसको सेंटेंस को देखें कि उसकी इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस थी, her performance was so mesmerizing that it swept the audience off their feet, कि ऑडियंस खड़ी हो गई और वो इतनी इम्प्रेस हो गई। अब आप सेंटेंस को ट्रांसलेट करने की कोशिश करें कि कल मैं ऐसी प्रेजेंटेशन दूंगा ऑफिस में कि हर बंदे को इम्प्रेस कर दूंगा। I am going to sweep everybody off their feet by my presentation tomorrow. आप फिर से अपने स्टाइल में सेंटेंस को ट्रांसलेट करें कि कल जिस तरह से मैं स्पीच दूंगा उससे हर बंदा इम्प्रेस हो जाएगा। मुझे ये फ्रेजल वर्ब बहुत पसंद आया and I am really going to use it in my everyday conversations. So her performance was so mesmerizing that it swept the audience off their feet.
It culminated into the
It culminated मतलब बहुत सारी कोई चीज़ हुई और उसका रिजल्ट क्या निकल के आया, उसका सार क्या निकल कर आया। तो यहाँ पर करण कह रहे हैं कि चलो जो भी इवेंट्स हुए, ये लोग रामलीला के सेट में मिले थे और उसके बाद जो भी इवेंट्स हुए it all culminated into a beautiful wedding, कि इससे बहुत अच्छी प्यारी शादी हो गई, उसका ये रिजल्ट निकल कर आया। अब क्योंकि इस सिचुएशन में मैं इस वर्ड को कभी यूज़ नहीं करूँगी तो मैंने वो सेंटेंस निकाला है जिस सिचुएशन में मैं इस वर्ड को एग्जैक्टली यूज़ करना चाहती हूँ। So my years of hard work culminated in a huge success. मेरे इतने सालों का जो काम था, मेहनत थी, it culminated into a huge success. अब आप कोशिश करें जो एफर्ट्स मैं आज कर रहा हूँ अपने आप को ग्रूम करने के, इम्प्रूव करने के, वो फ्यूचर में एक बड़ी सक्सेस बनकर आएंगे। फाइनल रिजल्ट और conclusion after a series of events culminated.
most beautiful wedding.
When the time is right, it'll all fall into place.
When the time is right, it will all fall into place.
Then I
मेरे को ये सेंटेंस बहुत पसंद आया।
Right, it'll all fall
It will all fall into place. अगर हमने ये सेंटेंस अपने माइंड की हार्ड ड्राइव में इंस्टॉल नहीं किया होगा तो कितना भी थिंक इन English कर लो, आप इस सेंटेंस को बड़े बेसिक तरीके से कहेंगे कि when the time is right everything will be right, पर इसमें सही इमोशनल एलिमेंट टच नहीं हो रहा है। तो सही इमोशनल एलिमेंट, अपनी English को एक्सप्रेसिव बनाना है, आर्टिकुलेशन की आर्ट सीखनी है, इसीलिए हमें ये सारे स्टैंडर्ड English के sentences अपने ब्रेन में इंस्टॉल करने ज़रूरी हैं। थिंक इन English का यहाँ पे कोई काम नहीं है। थिंक इन English तभी पॉसिबल होगी जब ब्रेन के पास इन्फॉर्मेशन होगी प्रोसेस करने के लिए। अब सेंटेंस समझते हैं। When the time is right everything will fall into place. जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए वो वहाँ पर खुद ही आकर गिरने लगेगी, खुद पे खुद चीज़ें ठीक होने लगेंगी जब समय सही होगा। इस सेंटेंस को नोटबुक में लिखें और मेरे साथ बोलने की प्रैक्टिस करें। When the time is right everything will fall into place. Into क्यों आया है? इनके साथ जब मोशन आ गया तो वो इनटू बन गया। आपका कोई फ्रेंड बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है कि यार कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, तब आप उसको कह सकते हैं see don't be worried, when the time is right everything will fall into place. Perfect.
into Place.
Then I came to terms with everything that's happening.
I came to terms with everything that was happening. When you come to terms with something, you accept or acknowledge that okay, this thing is going to be like this forever. मतलब आपने मान लिया, आपने इस चीज़ को, आप इस चीज़ के साथ टर्म्स में आ गए हो, आपने एक्सेप्ट कर लिया कि ये चीज़ ऐसे ही रहेगी। तो यहाँ पर रणबीर कह रहे हैं कि फिर I came to terms with everything, जो भी हो रहा था मैंने उस चीज़ को मान लिया कि अच्छा ये ऐसे ही होगा, इसमें मैं कुछ खास चेंज नहीं कर सकता। I came to terms with that maybe Deepika's family does not like him much. Context में exactly he made a lot of efforts to sweep her family off their feet, but मैं आपको बस मीनिंग एक्सप्लेन कर रही हूँ। So if you come to terms with something, that means that you have accepted, acknowledged or reached a point of understanding or agreement about a particular situation. अब आप बताएं कि यार मैंने मान लिया है कि अगर ऑफिस में ग्रो करना है तो पॉलिटिक्स तो झेलनी पड़ेगी। ट्रांसलेट करें।
We were having a chat and she was
We were having a chat, advanced English, basic English, we were talking, हम बात कर रहे थे, we were having a chat.
like, you know, you come off as this supremely confident person.
Come off फिर से एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है लगना, प्रतीत होना, अपीयर होना। तो दीपिका ने रणबीर को बोला कि तुम बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखते हो। You come off कैसे? You come off as extremely confident person, supremely confident person. Come off का मतलब आप ऐसे भी कर सकते हो कि जिस तरह से कोई बंदा रेडी हो रहा है और किसी चीज़ के ऊपर, किसी मूवी के ऊपर काम चल रहा है, तो उसका जो एंड रिजल्ट निकल कर आया, वो मूवी कैसे बनकर आई, so it came off stunningly beautiful, बहुत ही बढ़िया निकल कर आई ये मूवी। इस सेंस में अगर इसका सेंटेंस देखें तो हमने कहा कि कॉमेडियन जो था उसके जो जोक थे वो बहुत ज़्यादा फ़नी निकल कर नहीं आए, और इसकी वजह से जो उसके सारे जैसा उसने सोचा था और उसकी वजह से जो ऑडियंस थी बल्कि उसके उनके ऊपर वो सारे जोक्स फ्लैट गए। English, the comedian's joke did not come off as funny. As funny मतलब उतना फनी, एज he intended, जितना उसने इंटेंड किया था, सोचा था, उसकी जो इंटेंशंस थी कि मैं ऐसे बोलूँगा तो सब हंस जाएंगे, but his jokes did not come off, phrasal verb, as funny as he intended, बल्कि इंस्टेड मतलब बल्कि, it fell flat with the audience, बिल्कुल फ्लैट गए, ऑडियंस को समझ नहीं आया कि हंसना है या रोना है या क्या बोला है। यहाँ पर आपने देखा कि कम फ्रेज कम आया है, केम नहीं आया, जबकि पास्ट टाइम की बात हुई है, क्योंकि आपने डू को ऑलरेडी did कर दिया है। It did not, जब भी डिड दिखे सेंटेंस में तो याद रखिएगा कि हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगी। इसीलिए कहती हूँ यार ग्रामर पढ़ लो ताकि ये बेसिक चीज़ें क्लियर हो जाएं, बार बार इनका रोना ना पड़े। तो एक बार सेंटेंस साथ में बोलते हैं। The comedian's joke did not come off as funny as he intended, instead it fell flat with the audience.
कई बार ना आप जब इंग्लिश पढ़ेंगे तो हो सकता है आपको वो सेंटेंस ना पढ़ने में मज़ा आए ना समझ आए, क्योंकि समझ नहीं आ रहा है तो मज़ा भी नहीं आ रहा है। पर फिर भी मैं आपको रेकमेंड करूँगी एटलीस्ट उन sentences को रीड आउट करो, लाउडली रीड आउट करो। इससे आपके माउथ मसल्स ट्रेन होंगे उन sentences को नेचुरली इंग्लिश में बोलने के लिए। कहीं ना कहीं आपकी लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग को और डीपन करेंगे, आपके कॉन्फिडेंस को एलिवेट करेंगे कि आप इस तरह के कॉम्प्लेक्स sentences को आज नहीं तो कल कॉन्फिडेंटली इंग्लिश में बोल पाएंगे।
And that really resonated with me.
That struck a
That really resonated with me मतलब मैं उस बात से बहुत ज़्यादा रिलेट कर पाया। तो मैंने आपको कहा कि मुझे आपकी वीडियोस देखनी बहुत पसंद है क्योंकि जो आप कहते हो मैं उससे रेजोनेट कर पाता हूँ। अब आप ट्रांसलेट करें कि सॉरी पर जो भी आपने कहा मैं उस बात से बिल्कुल भी लिंक नहीं बना पा रहा हूँ, उसको समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात सही है। तो I can not resonate with what you are trying to say here. अब आप बताएं कि मैं जब उसकी स्टोरीज सुनता हूँ तो मैं उनसे बहुत ज़्यादा रेजोनेट कर पाता हूँ क्योंकि मेरा भी चाइल्डहुड कुछ इसी तरह का था। रेजोनेट कर पाना, रिलेट कर पाना, उसी का एक एडवांस सेंटेंस करण ने बोला and that struck a chord. That struck a chord का एग्जैक्ट मीनिंग आता है कि किसी चीज़ ने आपका दिल छू लिया। एक बार सेंटेंस सुन लेते हैं, ठीक है।
And that really resonated with me.
That struck a chord.
Yeah.
I was like, okay, I have to tone.
So that struck a chord. तो यहाँ पर मैंने एक सैम्पल सेंटेंस लिखा है, the film's portrayal of son's love and sacrifices for his father struck a chord with viewers. Portrayal मतलब जो प्रदर्शन किया गया, मैं एनिमल मूवी की बात कर रही हूँ। एनिमल मूवी में दिखाया कि जो सन है उसका प्यार और सेक्रीफाइस अपने फादर के लिए। इस स्टोरी ने, ये जो स्टोरी की प्लॉटिंग थी ये इतनी प्यारी थी कि it struck a chord with the viewers, viewers के दिल को छू गई ये बात। तो something struck a chord with something, it struck a chord. तो when she said that I could really resonate with her and that struck a chord. और वो चीज़ मेरे दिल में बैठ गई, वो चीज़ मेरे दिल को छू गई बहुत ज़्यादा। Leaving a lasting impact on their hearts. किस देयर किस लिए यूज़ हुआ है? क्योंकि व्यूअर्स पहले लिख दिया है, तो व्यूअर्स के दिलों पर एक बहुत लंबा इन्फ्लुएंस छोड़ गई। Leaving a lasting impact on their hearts. देखो सीखने के लिए कितना कुछ है यहाँ पे। लास्टिंग इम्पैक्ट एक बहुत प्यारा वर्ड है। जैसे आप कह सकते हैं कि उसने जो भी कहा उसने मेरे दिल के ऊपर एक छाप छोड़ दी। Whatever she said it left a long lasting impact on my heart. एक सेंटेंस से दूसरा सेंटेंस, दूसरा सेंटेंस से फिर दूसरा सेंटेंस, इसी तरह आपको अपना पूरा मैप बनाते चलना है। क्या आप एक बार इस सेंटेंस को मेरे साथ फिर से रीड करने की कोशिश करेंगे? The film's portrayal of son's love and sacrifice for his father struck a chord with viewers, leaving a lasting impact on their hearts. Perfect.
I was like, okay, I have to tone down.
Had a
I have to tone down, I have to tone down, tone it down. Tone down मतलब किसी चीज़ को थोड़ा सा कम फोर्सफुल करना, उसकी इंटेंसिटी को थोड़ा रिड्यूस कर देना। तो अगर कोई आपसे बहुत ऊंची आवाज़ में बात कर रहा है, बहुत एग्रेसिव मैनर में, और आपको पसंद नहीं आ रहा है, तो आप कह सकते हो please tone down your voice, please tone down your voice, I can not tolerate this attitude. Tone it down, tone down your behaviour. इस चीज़ को लेस इंटेंसिफाई कर दो, थोड़ा हल्का कर दो। I have had a black out. Okay, पहले sentences सुन लेते हैं, ठीक है।
As this supremely confident person, and that really resonated with me.
That struck a chord.
Yeah.
I was like, okay, I have to tone down.
Had a blackout and I have had a fall. Can you come home?
I'd go for events and have to put up this front and do chat shows and like have all of these conversations and interviews and really put myself out there where internally I was just empty.
Okay, I have had a black out. Black out मतलब लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। आपको पता ही नहीं चल रहा है कि आसपास क्या चल रहा है, हो सकता है बेहोश हो गए हो या फिर आपके सामने सब काला हो गया है। इस सिचुएशन को बोलते हैं I have had a black out. मैं बिल्कुल ब्लैक आउट हो गई थी। और अगर आप ऐसे कहना चाहते हो कि यार ऐसा कुछ हुआ था कि मैं बेहोश होकर गिर गई थी, I have had a black out. उसके बाद उन्होंने कहा नेक्स्ट सेंटेंस में
And I have had a fall. Can you
I have had a fall, मतलब वही कि पहले ब्लैकआउट हुआ, सब कुछ आंखों के सामने काला हो गया और उसके बाद I had a fall, मैं गिर गई थी।
come home?
I'd go for events and have to put up this front and do chat
And I have to put up this front and do chat shows. Chat shows means talk shows. So I have to put up this front. इसका मतलब है कि मेरे को दिखावा करना पड़ता है, प्रिटेंड करना पड़ता है, मेरे जो इमोशंस करंट होते हैं उनको छुपाकर कुछ ऐसा दिखाना पड़ता है जो सिचुएशन की रिक्वायरमेंट है। जैसे no matter I am happy और sad, I have to put up this cheerful front and record videos for you. ऐसा सच में नहीं है, मैं खुश रहती हूँ। <laughs> पर एक सेंटेंस है कि जैसे एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं, no matter how depressed you feel, आप कितने भी डिप्रेस्ड हो, you have to put up this cheerful front. और अगर चीयरफुल नहीं लगाना, चीयरफुल मतलब खुशी वाला है ना, cheerful front and go to work every day. कि no matter how depressed you are but you have to put up this cheerful front and go to work every day. अब आप एक सेंटेंस को कोशिश करें ट्रांसलेट करने की कि मैं ये दिखावे वाला चेहरा, I can not put up this cheerful front every day, मैं ये दिखावे वाला चेहरा रोज़ नहीं दिखा सकता। English, I can not put up this cheerful front every day. ये मैंने ट्रांसलेट कर दिया। आप दूसरा सेंटेंस कोशिश करें ट्रांसलेट करने की कि तुम्हें ये फ्रंट पुटअप करने की, पुटअप मतलब पहनना, तुम्हें ये जो फ्रंट है पुटअप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे पता है तुम उदास हो। कोशिश करें इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने की। मीनिंग आ गया pretending oneself in a certain way, एक तरीके से अपने आप को दिखाना, दिखाने का दिखावा करना, different from one's true feelings, अपने ट्रू फीलिंग्स और सिचुएशन को छुपा कर।
Shows and like have all of these conversations and interviews and really put myself out there where internally I was just
Really put myself out there, really put myself out there कि मेरे को वहाँ पे खुद को प्रेजेंट करना पड़ता है जबकि मैं अंदर से बिल्कुल खाली होती हूँ। You know there is a hole inside of me, I was just empty from within, I was broken from within and I have to put up this front, I have to put myself out there.
empty.
So there are some ground rules. Lo and
Ground rules, ground rules का मतलब है बेसिक रूल्स। अगर हमें साथ में काम करना है तो we have to decide some ground rules. चलो कुछ ग्राउंड रूल्स डिसाइड कर लेते हैं ताकि हमारे बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब लड़ाइयाँ ना हो। छोटे छोटे वर्ड्स को ऐसे ही पिक करके अपने नोट्स में ऐड करते रहे। लो एंड बिहोल्ड, चलिए पहले आपको sentences सुन लीजिए।
behold, she's out of town. I FaceTime her. She's like,
So don't try and woo your yeah, it's like,
Your voting base.
and I was very traumatized by that because lo and behold,
okay, चलिए अब मीनिंग समझते हैं। लो एंड बिहोल्ड, ये एक्सप्रेशन आप यूज़ करते हैं जब आप कहते हैं और आश्चर्य की बात है और बड़ी सरप्राइजिंग सी कोई चीज़ है, तब इस चीज़ को कहने के लिए आप बीच में कहते हैं एंड लो एंड बिहोल्ड, मतलब ऐसा हुआ, पता है ऐसा हुआ। इस एक्सप्रेशन के लिए इंग्लिश है लो एंड बिहोल्ड। यहाँ पर इसका सैम्पल सेंटेंस देखते हैं हम।
she's out of town. I
I open the door, मैंने दरवाज़ा ओपन किया और कमाल की बात है, and lo and behold there stood my childhood friend whom I had not seen in years. वहाँ पे खड़ा था मेरा बचपन का दोस्त जिसको मैंने कई सालों से नहीं देखा था। Whom I had not seen, past perfect tense, I had not seen, कोई काम नहीं हुआ था पास्ट टाइम में, I had not seen in years. I opened the door and lo and behold there stood my childhood friend. वहाँ खड़ा था, there stood who? There stood my childhood friend. Whom मतलब जिसको, whom I had not seen in years.
FaceTime her. She's like,
don't try and woo your
Your
तो यहाँ पे दीपिका कह रही है do not try to woo your audience vote, something like that, you know, do not try to woo your audience voting base, कुछ ऐसा ही सेंटेंस था कि वू का मतलब होता है कि किसी को फ्लैटर करना, चार्म करना, यूजुअली इसलिए क्योंकि आपको उनसे कोई फेवर लेना है, मस्का लगाना कुछ फेवर लेने के लिए। Seek the favour, affection और सपोर्ट ऑफ समवन, किसी का सपोर्ट लेने के लिए उनको थोड़ा सा मक्खन लगाना। Simple sentence, do not try to woo me with your cheesy lines, अपनी मक्खन वाली लाइनें मेरे पर, उससे मेरे को इम्प्रेस करने की कोशिश मत करो। Do not try to woo me with your cheesy lines. हम अपनी मॉम को वू करते थे अक्सर जब हमें बर्थडे पार्टीज़ में जाना होता था या उनसे कुछ पैसे चाहिए होते थे। तो अब ट्रांसलेट करें कि मुझे पता है तुम मेरे से हेल्प लेने के लिए मेरे को वू करने की कोशिश कर रहे हो। कोशिश कर रहे हैं ट्रांसलेट करने की। मैं करूँ सेंटेंस को ट्रांसलेट आपके लिए। I know you are just trying to woo me to take favour from me. Do not try to woo me just for the sake of taking this favor.
आप हमेशा उसको वू करके उससे अपना काम करवा लेते हो। इस सेंटेंस को कोशिश करें ट्रांसलेट करने की।
I was very traumatized
I like this word traumatized. Traumatized होना मतलब सदमा लग जाता है ना जब आप कोई एक्सीडेंट को देख लेते हो या कोई ऐसा इंसिडेंस हो जाता है जो आपको इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस कर देता है, बहुत ज़्यादा टेंशन दे देता है, उसके लिए वर्ड यूज़ हुआ है traumatized. So I was traumatized, मैं ट्रॉमा में था, मैं सदमे में था। तो sample sentence, the accident traumatized him, उस एक्सीडेंट ने उसको सदमे में डाल दिया। And he has been struggling with anxiety ever since, और तब से उसको एंजाइटी हो रही है, tension, anxiety attacks, anxiety हो रही है उसको तब से। कौन सा टेंस है? Present perfect continuous tense. He has been struggling, वो किस चीज़ से स्ट्रगल कर रहा है? एंजाइटी से। एवर सिंस का मतलब तब से। अब आप कोशिश करें, उस दिन से मेरी उससे बात नहीं हुई है, यही वाला ग्रामर स्ट्रक्चर यूज़ होगा। उस दिन से हम लोग बात नहीं कर रहे हैं, we have not been talking ever since. एक सेंटेंस और आपके लिए कि जब से उसकी नौकरी गई है वो सदमे में है। He has been traumatized ever since, जब से उसकी नौकरी गई है। थोड़ी सी कोशिश आप करें, जब से उसकी नौकरी गई है वो तब से सदमे में है। एवर सिंस वर्ड यूज़ होगा और ट्रॉमेटाइज्ड वर्ड यूज़ होगा। अब रणबीर की बात सुन लेते हैं कि इनको किस चीज़ का सदमा लगा था, ठीक है।
very traumatized by that because she had taken my pants off in front of the whole class,
She had taken my pants off in front of the whole class. Taking someone's pant off in front of someone doesn't mean you are literally taking their pants off. It means you're embarrassing them, you're humiliating them, you're insulting them in front of people. तो किसी की बहुत ज़्यादा बेइज्जती कर देना मतलब you are taking their pants off. Maybe because he was not acting the way she wanted him to act. Let's listen to the whole conversation together.
making you're an eyesore. Get off my stage. What are these choices you're making? You're an eyesore.
तो टीचर ने उनको बोला कि get off the stage. Get off मतलब उतरना, नीचे उतर जाना। Get off the stage, you are an eyesore. Eyesore मतलब कोई भी चीज़ जो आपकी आंखों में खटक रही है। तो टीचर ने बोला that what nonsense choices you are making, you are an eyesore, get off the stage. तो इस चीज़ से ये बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटाइज्ड हो गए थे, ये इस कॉन्टेक्स्ट का मीनिंग निकल कर आया है।
Who gets their thirst trap
thirst trap का मतलब होता है कि आप बहुत फैंसी कपड़ों में इसीलिए तैयार होकर अपनी एक पिक क्लिक करके सोशल मीडिया पर डाल रहे हो कि आपको बहुत ज़्यादा अटेंशन मिले लोगों की। उस तरह के पोस्ट को आप कहते हैं thirst trap post, thirst trap post. So the sentences, and I owe it to my upbringing. मैं इसका जो भी मैं हूँ आज उसका मैं सारा का सारा क्रेडिट अपनी अपब्रिंगिंग को, जिस तरह मेरा पालन पोषण हुआ है उसको देना चाहती हूँ। So if you owe something to someone, you are trying to tell them कि भाई मेरा आभार है, मैं इंडेप्टेड हूँ आपके उन सब फेवर्स और उस सब सपोर्ट का, और अगर मैं आज एक सक्सेस बन पाई हूँ तो उसका मैं सारा क्रेडिट आपको दे रही हूँ। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि ठीक है, अगर मैं आज सक्सेसफुल हूँ तो मैं उसका क्रेडिट अपने किसी रोल मॉडल को देना चाहूँगा, तो I owe it to XYZ person. If I am able to do this, I owe it to XYZ person. Without him I couldn't have done it. मैं ये नहीं कर पाता, could not have, नहीं कर सकता था, पास्ट में चला गया, I could not have done it. इसका एक डेफिनेशन देखते हैं। Standard is a phrase used to express a sense of obligation or credit towards someone or something for a particular achievement or success. कुछ बहुत बड़ा आपके हाथ लग गया है, अब आप उसको उसका क्रेडिट जिसको देना चाहते हैं उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। I owe it to my parents, I owe it to XYZ person, if I am able to do this I owe it to you. मैं इसका क्रेडिट आप अपने बॉस को इम्प्रेस कर सकते हैं कहकर। So whatever I have learned I owe it to you. ये सिर्फ आप ही की बदौलत पॉसिबल हो पाया, मैं सारा क्रेडिट आपको देता हूँ। अब यहाँ पे देखो दीपिका ने क्या किया, इन्होंने कहा and I owe it to my, इन्होंने बोला and I owe it to my, फिर इनके पास आगे सेंटेंस फ्रेम करने के लिए नहीं था तो उन्होंने उस सेंटेंस को ड्रॉप करा और दोबारा से एक सेंटेंस फिर से रिकॉर्ड कर लिया। जब आप इतने ध्यान से कंटेंट को कंज्यूम करोगे तो आप देखोगे कि यार celebrities जिनको देखकर आप इतना ज़्यादा इंप्रेस होते हो उन लोगों के इंग्लिश में भी फ्लॉज हैं। ओके, एक बार सुन लेते हैं।
I owe it to my upbringing and I owe it to the fact that I was an athlete before I became an
I owe it to my, वहाँ सेंटेंस नहीं आया, स्वीट पॉज लिया, दूसरा sentence, I owe it to the fact that I was an athlete before I became an actor. मैं इस चीज़ को क्रेडिट देना चाहूँगी, मे बी शायद फिगर की बात हो रही थी अपने फिगर के लिए कि मैं एक एथलीट थी एक एक्टर बनने से पहले। So I owe it to my I owe it to the fact that I was an athlete before I became an actor.
actor. But you get the drift.
You get the drift. बहुत ही प्यारा इडियोमैटिक English एक्सप्रेशन है जिसका मतलब होता है कि आप समझ गए ना मतलब मैं क्या कहना चाह रही हूँ। इसकी इंग्लिश है but you get the drift, right? You get the drift और you got the drift, right? अगर आप कहना चाहते हो मैं समझ नहीं पाया एग्जैक्टली क्या कहना चाहते हो, I did not get the drift, मतलब इंटेंशन समझ नहीं आई। सिर्फ शब्दों पे मत जाओ, शब्द तो समझ आ गए कि तुम ये काम नहीं करोगे, पर इंटेंशन समझ नहीं आई। I did not get the drift कि एग्जैक्टली आप क्या कहना चाह रहे थे।
You date him?
Yeah, all heart. Yeah, what more does a girl
All heart, all heart मतलब पूरे दिल से। ये एक स्टैंडर्ड इंग्लिश का एक्सप्रेशन नहीं है। स्टैंडर्ड इंग्लिश में इनको बोलना चाहिए था विद ऑल my heart, पूरे के पूरे दिल से। तो करण ने इनसे क्वेश्चन पूछा कि अगर ये रॉकी रंधावा होते तो भी क्या आप इन्हें डेट करती? तो दीपिका ने कहा या विद ऑल my heart, मतलब पूरे दिल से। तो अगर मैंने आपको कहा कि क्या आप प्रैक्टिस करेंगे इस तरह अपने कॉन्वर्सेशनल इंग्लिश को, कंटेंट, इंग्लिश कंटेंट देखते टाइम, तो आप कहोगे विद ऑल my heart, मतलब बिल्कुल दिल से करूँगा। या फिर वो मुझे पसंद है बहुत पूरे दिल से, I adore her with all my heart, बहुत ज़्यादा दिल से मैं उसको पसंद करता हूँ, I adore her with all my heart. अपनी विलिंगनेस दिखा रहे हो आप कि आप किसी चीज़ को पूरे तह दिल से करना चाहोगे।
ओके, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो इन सब डेफिनेशंस का।
Want? You want someone who just wears his heart on his sleeve.
She said,
सो अगर कोई बंदा अपनी हार्ट को अपनी स्लीव के ऊपर पहन रहा है, somebody is wearing his heart on his sleeve, इसका मतलब वो अपने इमोशंस को दिखाने में वल्नरेबल, कमज़ोर फील नहीं करता, वो बहुत ओपनली अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करता है। तो दीपिका कह रही हैं कि एक लड़की को इससे ज़्यादा क्या चाहिए कि उनका जो लवर है वो अपने इमोशंस को इतना ओपनली एक्सप्रेस करें। She is the kind of person who can't help but wear her heart on her sleeve, making it evident how feels at all times. कि वो जो एक बंदी है ना, वो she can't help, वो इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकती अपने इमोशंस को दिखाने के लिए। मतलब she always wears her heart on her sleeve, making it evident, इस चीज़ को बिल्कुल एविडेंट, बिल्कुल क्लियर करने के लिए कि वो कैसा फील कर रही है एट ऑल टाइम्स, हर टाइम पर। तो सैम्पल सेंटेंस इतना अच्छा नहीं है, बट आप अगर एक सेंटेंस कंस्ट्रक्ट करना चाहें तो आप कह सकते हैं कि मेरे को जैक या XYZ person इसीलिए पसंद है क्योंकि वो अपने इमोशंस को बहुत ओपनली एक्सप्रेस करता है, बिना इमोशनली वल्नरेबल फील हुए, बिना कमज़ोर फील करे। कोशिश करें, आप कर सकते हैं।
This is fraudulence. Smile of
This is fraudulence. Fraudulence मतलब धोखेबाजी, ये तो धोखेबाजी है, धोखाधड़ी है। This is fraudulence.
angelic smile of hers.
It's been emotional, it's been
Angelic smile मतलब परियों जैसी smile, angelic smiles of her. I love this angelic smile of yours. मुझे आपकी ये एंजल जैसी स्माइल बहुत पसंद है। English, I love और I like, I love this angelic smile of yours. Sentence pick किया, अपने कॉन्टेक्स्ट में फिट करके एक्टिव मेमोरी में सेव कर लिया।
exhilarating, it's been warm, it felt like a hug. May the universe
okay, तो यहाँ पर करण ने कहा कि भाई this experience of having this conversation with you has been warm and exhilarating. Exhilarating का एग्जैक्टली मीनिंग है कि कोई चीज़ ना, आपका एक किसी चीज़ के साथ एक्सपीरियंस बहुत ही रिफ्रेशिंग रहा, आपको उस चीज़ से बहुत पॉजिटिव एनर्जी मिली और आप बहुत हैप्पी थे, बहुत जॉयफुल एक्सपीरियंस था किसी चीज़ को आपका करने का, तो वो एक्सपीरियंस बहुत एक्सिलरेटिंग था आपके लिए।
Angelic smile of
जैसे हम लोग गोवा गए और हमारी गोवा की ट्रिप बहुत एक्सिलरेटिंग थी, बहुत रिफ्रेशिंग थी, बहुत मज़ेदार थी, तो एक्सिलरेटिंग थी। ठीक है, इसका सैम्पल सेंटेंस देखते हैं। फेल्ट लाइक अ हग। अब यहाँ पे सैम्पल सेंटेंस लिखा हुआ है, it felt like a hug, मतलब इतना वार्म था, इतना प्यारा लगा कि जैसे किसी ने हग कर दिया, तो it felt like a hug. अब हिंदी में हम ऐसे नहीं बोलते ना, ऐसा लगा जैसे किसी ने झप्पी दे दी हो, पर इंग्लिश में आपको ये छोटी छोटी चीज़ों को नोट करना है कि इमोशंस को किन किन तरीक़ों से एक्सप्रेस किया जा सकता है। I truly enjoyed this conversation today. It truly felt like a hug. It truly felt like a warm hug. It's been exhilarating talking to you. किसी से आपने बहुत मीनिंगफुल कॉन्वर्जेशन अगर करी है और उसके बाद आप उनको ये 2-3 sentences बोल देते हैं, तो आपके इंग्लिश के लेवल की तो तारीफ़ होगी ही होगी, पर आप एक लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट लीव कर पाएंगे उस बंदे के हार्ट पर। आपकी जो बातें हैं it will struck a chord, ये एक दिल छू जाने वाली बातें होंगी अगर आप इस तरह से अपने आप अपनी बातों को शब्दों के जाल में पिरोना सीख जाते हैं। तो जब आप टॉक शोज़ देखें तो सिर्फ इंग्लिश ना सीखें, पर देखें कि अच्छा एक बात को कहने का कितना खूबसूरत तरीका हो सकता है और ये सब चीज़ें हम सीख सकते हैं। The roller coaster ride was exhilarating with its twists, turns and sudden drops. जो रोलर कोस्टर की राइड थी वो बहुत ही एक्सिलरेटिंग थी, उसके ट्विस्ट की वजह से, टर्न्स की वजह से, और जिस तरह से वो एकदम से ड्रॉप कर रहा था फिर राइज कर रहा था, तो that experience was exhilarating. Next, last sentence.
May the universe always give you the choicest blessings.
May the universe always give you the choicest blessings. May modal verb हम यूज़ करते हैं जब हम किसी को विशेस देते हैं, दुआएं देते हैं। तो कितनी प्यारी विश दी है ना यहाँ पर करण ने, और आप ही इस विश को यूज़ कर सकते हैं बर्थडे मैसेजेस के एंड में, या किसी से बात कर रहे हो, आपको बस अच्छा लगा, आप उसको दुआएं देना चाहते हो कि यार भगवान तुम्हें सारी खुशियाँ दे, तो उसके लिए ये स्टैंडर्ड इंग्लिश यूज़ हुई है। May the universe always give you the choicest blessings, मतलब बिल्कुल चॉइस करके सारी की सारी बेस्ट ब्लेसिंग्स दे। सेंटेंस को साथ में बोलकर याद करते हैं। So may the universe always give you the choicest blessings. और यही मेरी दुआ है आप सबके लिए, that may the universe always give you the choicest blessings. भगवान अपनी चॉइस की हुई सबसे प्यारी ब्लेसिंग्स है वो आपके ऊपर शावर करे इस तरह। ये है एंड इस वीडियो का, जो थोड़ी टैक्सिंग थी मेरे लिए, पहले एडिट करनी और फिर रिकॉर्ड करनी। पर आप मेरे को बताएं कि क्या ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा, क्या आपको इससे बिल्कुल मॉडर्न इंग्लिश सीखने की एक अपॉर्चुनिटी मिली, आपको समझ आया जो मैंने पढ़ाया? शायद थोड़ा सा फास्ट पेस्ड थी, क्या मुझे इसे थोड़ा स्लो डाउन करना चाहिए, या आप इस पेस के साथ कंफर्टेबल थे और आप मेरे साथ बहुत कुछ सीख पाए, या क्या आप अभी तक वीडियो देख भी रहे हो? <laughs> तो खैर ये है इस वीडियो का एंड गाइज। मेरी इंग्लिश वॉरियर बुक परचेज़ करने के लिए, जो कि 90 day spoken English course book है एक प्रॉपर, आप उसको ऑर्डर करने के लिए लिंक फॉलो कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैं आपको मिलती हूँ नए टॉपिक के साथ एक नई वीडियो में, किसी एक्सेलरेटिंग टॉपिक के साथ नई वीडियो में बहुत जल्दी। Thank you for watching the video till the end. I love you. Keep learning, keep growing.